Hello students, welcome back to the same platform begin then. चलिए जी शुरू करते हैं second year physics. Second year physics पर चैप्टर नंबर 12 हम शुरू कर चुके थे और आ, मैं ये कह सकता हूं कि यार लास्ट वीडियो में हमने सिर्फ एक छोटा सा इंट्रोडक्शन डिस्कस किया जिसके अंदर हमने चार्ज की बात की थी, और आज इन सीक्वेंस हम पहला टॉपिक शुरू कर रहे हैं जिसका नाम है Coulombs law. Coulombs law बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसका नाम इतना मशहूर है कि Coulombs law को सुनते ही याद आ जाता है कि यार ये Electrostatic या इलेक्ट्रिसिटी के किसी टॉपिक से रिलेट करता हुआ टॉपिक है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए इस पर बात करते हैं। एग्जाम में भी मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन इसमें से लाजमी आता है और कई न्यूमेरिकल्स हैं जो इसी लॉ पर बेस करते हैं या इसी लॉ की मदद से आप कर पाते हो उस न्यूमेरिकल्स को। बट होता क्या है कि किसी भी न्यूमेरिकल में अच्छी ग्रिप करने के लिए आपके पास थ्योरी में थ्योरी में आपके कॉन्सेप्ट्स अच्छे होने चाहिए, थ्योरी में या उसकी डेरिवेशन आपको बहुत अच्छे से क्लैरिफाई होनी चाहिए, कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, तो आपको पता होता है कि यार कहाँ पर कौन सा लॉ हम इंप्लीमेंट करेंगे। स्टार्ट करते हैं Coulombs law. देखें Coulombs law की अगर मैं बात करूं, पहले छोटा सा एक इंट्रोडक्शन। Coulombs law क्यों ज़रूरत पेश आई आ, इस लॉ को हमारे बुक्स या हमारे सिलेबस के अंदर पब्लिश करने की। देखें Electrostatic के अंदर हम बात करते हैं चार्जेस की, वो भी स्टेट ऑफ रेस्ट की हालत में। तो यहां पर हम चार्जेस को लेकर ही स्टडी करेंगे और ये लॉ भी चार्जेस के दरमियान जो force of attraction, remember last video में मैंने बात की थी सिमिलर डिसिमिलर चार्जेस के दरमियान किस किस किस्म की फोर्सेस होती हैं, तो यहाँ पर वही फोर्स की बात हो रही है जो दो चार्जेस के दरमियान होती है और ये फोर्स या इसकी क्वांटिटेटिव मेजरमेंट की गई जो कि चार्ल, मैं नाम लिख रहा हूं साइंटिस्ट का, कि Coulombs law इन्वेंट किया गया तो वो किस साइंटिस्ट की मदद से था, चार्ल्स ऑगस्टिन, ठीक है, ऑगस्टिन, ठीक है। 1884 की बात है, ये एटीन सेंचुरी की बात है कि इन्होंने ज़रूरत महसूस की कि आ, हम कैसे किसी भी चार्ज, दो चार्जेस के दरमियान जो मैग्नीट्यूड होगा फोर्स का, चाहे फिर वो फोर्स अट्रैक्टिव हो या फिर उन चार्जेस के दरमियान फोर्स रिपल्सिव हो, पर उसके मैग्नीट्यूड को हम कैसे कैलकुलेट कर पाएंगे। तो ये वो थे जो फ्रेंच फिजिसिस्ट थे जिन्होंने वर्किंग की, जिसकी वजह से ही आज हम Coulombs law को समझ पाए और Coulombs law हमारे लिए इतना हेल्पफुल हो चुका है कि हम किसी भी दो चार्जेस के दरमियान फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या फोर्स ऑफ रिपल्जन निकाल सकते हैं। ठीक है, चलिए अब असल टॉपिक पर आते हैं जो कि है स्टेटमेंट, क्योंकि एग्जाम में स्टेटमेंट लाजमी आती है बेटा, और state the Coulomb's law and derive its relation, इस टाइप का सवाल आगे बनता है। ठीक है, स्टेटमेंट कैसे डिफाइन हो सकती है, पहले एक डायग्राम मैं बनाता हूं और उसकी मदद से हम इसको एक्सप्लेन करेंगे या उसकी स्टेटमेंट लिखेंगे ताकि हम रट्टा ना लगाएं, हम इसे समझ कर समझ पाएं। ठीक है, देखिए लेट्स से कि हमारे पास दो चार्जेस हैं, एक चार्ज हो गया Q प्लस, ठीक है, अनदर चार्ज Q नेगेटिव, ये दो चार्जेस हैं।
अच्छा, अब इन दोनों चार्जेस के दरमियान जो फोर्स होगी वो किस किस्म की होगी? लास्ट वीडियो जिन्होंने नहीं देखी, जो चैनल पर आज ही आए हैं और पहला lecture ही ये देख रहे हैं, तो लाजमी सेकेंड ईयर physics की प्लेलिस्ट पर जाएं और पहली वीडियो लाजमी देखें, क्योंकि उसके अंदर मैंने आप लोगों को चार्जेस के हवाले से काफ़ी डिटेल में समझाया है। तो जब हम बात करते हैं अनलाइक चार्जेस या डिसिमिलर चार्जेस, एक प्लस है दूसरा माइनस है, तो ये डिसिमिलर हुए या अनलाइक चार्जेस हुए, तो इनके दरमियान जो फोर्स होती है वो हमेशा अट्रैक्टिव फोर्स होती है, ठीक है। कौन सी फोर्स होती है? अट्रैक्टिव। अब इनके दरमियान जो डिस्टेंस होगा वो आपने स्मॉल are से रिप्रेजेंट कर दिया, और जो फोर्स इनके दरमियान रहेगी वो फोर्स किस तरह की होगी? किस तरह की होगी? अट्रैक्टिव फोर्स होगी, ठीक है। और इसी फोर्स को हम कैलकुलेट कर, कर सकते हैं इन दोनों चार्जेस के दरमियान जो मौजू-, जो मौजूद है, किसकी मदद से? Coulombs law की मदद से, ठीक है। तो बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि दो चार्जेस के दरमियान फोर्स का जो भी मैग्नीट्यूड होगा वो हम कैसे निकाल सकते हैं Coulombs law की मदद से। इसकी स्टेटमेंट ये हो सकती है, द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और रिपल्जन। यहां पर मैंने डिसिमिलर चार्जेस लिए हैं। लेट्स से कि अगर दो सिमिलर चार्जेस होते तो उनके दरमियान जो फोर्स होती वो रिपल्सिव होती, तो हम इसको बड़ा जनरलाइज कर लेते हैं, हम इसे लिखते हैं द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और रिपल्जन, ठीक है, दोनों की मैं बात कर रहा हूं, between two charges is directly proportional to the product of product of their magnitude, product of their magnitude and चलें सेकंड पार्ट इसी स्टेटमेंट का हम बाद में डिफाइन करेंगे, पहले जरा जो हमने लिखा है इसे समझते हैं। यहां पर मैंने कहा जो फोर्स होगी चाहे फिर वो अट्रैक्टिव हो या फिर रिपल्सिव हो। अट्रैक्टिव कब होती है? जब डिसिमिलर चार्जेस होते हैं, यानी एक प्लस और दूसरा माइनस, ठीक है। और रिपल्जन कब होती है? जब सिमिलर चार्जेस होते हैं, या दोनों प्लस में हो या फिर दोनों माइनस में हो, तो फोर्स ऑफ रिपल्जन होगी। तो यहां पर मैंने दोनों के लिए बात कर ली, द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और repulsion between these two charges is directly proportional. अब कई बच्चों को यही कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होता कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का मतलब क्या है या इनवर्सली प्रोपोर्शनल का मतलब क्या है। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का मतलब होता है एक चीज़ को बढ़ाओ तो दूसरी भी बढ़ जाए साइमल्टेनियसली, दूसरी चीज़ कम करो तो ये भी कम हो जाए। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये डायरेक्ट रिलेशन है, एक के बढ़ने से दूसरा बढ़ता है, दूसरे के कम होने से पहला कम हो जाता है। तो यहाँ पर रिलेशन क्या है, डायरेक्ट है, इसको कहते हैं डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। तो उन्होंने कहा कि जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या रिपल्जन होगी वो इन दोनों चार्जेस के, अ, जो मैग्नीट्यूड का प्रोडक्ट होगा। लेट्स से कि इस चार्ज का मैग्नीट्यूड 1.6 कूलम है और इस चार्ज का मैग्नीट्यूड 1.25 कूलम है, तो इन दोनों के मैग्नीट्यूड को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो जो उसके नतीजे में रिजल्ट आएगा वो होगी इनके दरमियान फोर्स, वो उस फोर्स का मैग्नीट्यूड हो जाएगा। The force of attraction or repulsion between two charges is directly proportional to the product of their magnitude and inversely proportional. ठीक है, यहाँ simultaneously, directly और inversely की बात आ रही थी, इसलिए मैंने यहाँ पॉज किया, समझाया पहले आपको, उस पर इसके बाद हम सेकंड पार्ट को कंटिन्यू कर रहे हैं। And inversely proportional to the square of the distance between, थोड़ा सा इन शॉर्ट लिखते हैं टाइम बचाने के लिए, बिटवीन देम। ठीक है, तो हमने क्या पढ़ा, हमने सेकंड पार्ट में ये पढ़ा, और जो फोर्स है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है square of the distance between them के, यानी इन दोनों चार्जेस के दरमियान जो भी डिस्टेंस है, ये दोनों चार्जेस एक दूसरे से जितने दूर हैं या जितने करीब हैं, जो भी डिस्टेंस है उस डिस्टेंस के ये फोर्स इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। इसका मतलब ये हुआ कि यार जब दोनों दूर होंगे तो फोर्स कम होगी, यानी डिस्टेंस ज्यादा होगा तो फोर्स कम होगी क्योंकि इन्वर्सली है। अब इसी बात को हम जरा एक्सप्लेन करते हैं, या फिर आप इसे लिख सकते हो मैथमेटिकली हम इस बात को कैसे शो कर से कर सकते हैं। ठीक है, याद रखो बेटा, physics भी उसी की अच्छी हो सकती है जिसकी मैथ्स अच्छी हो, और अगर आप लोग मैथ्स में वीक हैं तो परेशान ना हो, शाहिद साहब यहीं begin then के प्लेटफॉर्म पर मौजूद हैं जो आप लोगों को मैथ्स पढ़ा रहे हैं, वो क्लासेस लाजमी लें। चलिए अब एक्सप्लेनेशन पर आते हैं। हमने जो चीज़ समझी उसको हम मैथमेटिकली कैसे शो करने वाले हैं। हमने समझा कि जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या रिपल्जन होगी वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी किसके, प्रोडक्ट ऑफ देयर मैग्नीट्यूड। अब पहला चार्ज Q1 ले लें और दूसरा चार्ज हम Q2 ले लेते हैं, तो Q1 और Q2 के प्रोडक्ट के मैग्नीट्यूड के प्रोडक्ट के बराबर होगी। ठीक है, उसके प्रोडक्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगी। तो आप यहां पर बेटा ये देखो, मैंने प्लस या माइनस शो नहीं किया, क्योंकि प्लस या माइनस शो करने की जरूरत कब थी, जब हमें इस बात को समझना था कि अट्रैक्टिव है या रिपल्सिव है। बस सिर्फ चार्जेस की मदद से हम डायरेक्शन शो करते हैं, लेकिन जब हम मैग्नीट्यूड की बात करते हैं तो वहां पर हमें चार्जेस शो करने की जरूरत नहीं होती। इसे मैं नाम दे देता हूं इक्वेशन नंबर 1 का। और अब हम इस इस टॉपिक को आगे बढ़ाते हैं।
और हम ये समझते हैं, सेकंड पार्ट जो हमने समझा वो ये था कि ये यही फोर्स जो इन दोनों चार्जेस के दरमियान मौजूद है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है इनके दरमियान जो डिस्टेंस है उसके स्क्वायर के। तो यानी स्क्वायर के, स्क्वायर ऑफ द डिस्टेंस के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल इस तरह से लिखा जाएगा। डिस्टेंस कम तो फोर्स ज़्यादा और डिस्टेंस का ज़्यादा तो फोर्स कम। तो ये आपके पास सेकंड रिलेशन आ गया जो इसी स्टेटमेंट की मदद से आया। अब इनको ज़रा कंबाइन कर लेते हैं दोनों इक्वेशंस को। Combining, combining, okay, equation one and two, ठीक है। अब दोनों इक्वेशंस को कंबाइन करने का मतलब क्या हुआ, दोनों तरफ देखो फोर्स है तो आपने एक ही दफा एफ लिखा और डायरेक्टली या इन्वर्सली का साइन बनाया जो कि सेम साइन होते हैं। जो चार्जेस के प्रोडक्ट के डायरेक्ट है तो उसको लिख दिया ऊपर, और इन्वर्स किसके हैं, डिस्टेंस के, तो उसे हमने यहां डिनोमिनेटर में उतार दिया। तो ये आपके पास कॉम्बिनेशन से रिजल्ट आया। और अब हम क्या करते हैं, डायरेक्टली या इन्वर्सली का साइन जब कभी हटाते हैं तो साथ में इज इक्वल टू के साथ एक कांस्टेंट टर्म लगाते हैं। कहीं पर हमने कैपिटल जी यूज़ किया, कहीं पर हमने एल एम आगे जाके आप यूज़ करेंगे, और इससे पहले भी कई लॉज पढ़े जहां पर हम डायरेक्टली या इन्वर्सली का साइन हटाते हैं तो हमेशा से कांस्टेंट लगाते हैं। तो यहाँ पर के जो है ये कांस्टेंट है और Q one Q two upon R square, ये आ गया आपके पास Coulombs law का रिलेशन। अच्छा, यहाँ जो हमने कांस्टेंट यूज़ किया जिसे हम के का नाम दे रहे हैं, ये के Electrostatic या कूलम्स कांस्टेंट कहलाता है। एक आपके पास है Electrostatic कांस्टेंट, ठीक है, अनदर नेम क्या होगा, कूलम्स कांस्टेंट, ठीक है, क्योंकि Coulombs law में हम इसे यूज करते हैं, कूलम्स कांस्टेंट, ठीक है। ये दोनों बातें क्लियर होगी। अब इसकी वैल्यू क्या होती है और ये किस पे डिपेंड करता है, दो चार्जेस के दरमियान मीडियम पे डिपेंड करता है या दो चार्जेस के मैग्नीट्यूड पे डिपेंड करता है या इनके दरमियान जो भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है रिपल्जन होगी उस पे डिपेंड करता है। ये सारी बातें हम डिस्कस करेंगे, लेकिन इस वक्त सस्पेंस क्रिएट हो गया है तो इसका मतलब नेक्स्ट वीडियो में हम दोबारा मुलाकात होने वाली है जो कि बात होगी Electrostatic कांस्टेंट, Coulombs law तब जाके आपका कंप्लीट होगा, ठीक है। तो ये वीडियो आपके दो पार्ट्स में बन रही है। सेकंड पार्ट जो कि कूलम्स कांस्टेंट का है, लेकिन फिलहाल ये समझ लो कि इसकी वैल्यू one upon four pi epsilon naught के बराबर होती है। इसको फिर हम इंशाल्लाह बाद क्लास में डिस्कस करते हैं। मेरा ख्याल है इस वक्त हमारे पास इतना स्पेस भी नहीं है और टाइम टेकिंग हो गया, बहुत बड़ा टॉपिक ये हो गया, लेकिन ये समझना बहुत ज़रूरी था। चलिए जी, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहें, हम भी आपके साथ जुड़े हुए हैं। Thank you so much. Comment section में ज़रूर डिस्कस कीजिएगा अगर कोई कन्फ्यूजन हो किसी भी टॉपिक से रिलेटेड, physics के पर्सपेक्टिव से बात कर रहा हूँ। और अपना बहुत ख्याल रखिएगा। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़।